अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ टमाटर का इंस्टेंट अचार की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये झटपट बनने वाला अचार आप ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए। तो इसके लिए हमें चाहिए चार से चार से पाँच टमाटर वॉश कर लेंगे। हैंडफुल इमली इसको अच्छे से वॉश कर लें। ज़ीरा लेंगे वन टीस्पून, तीन से चार साबुत लाल मिर्च, आठ से दस लहसुन। और यह मैंने इमली को अच्छे से वॉश कर लिया है। गैस की फ्लेम को ऑन कर लेंगे और ज़ीरा को अच्छे से भून लेंगे। साबुत लाल मिर्च भी ऐड कर देंगे, तीन से चार इसे भी अच्छे से मिक्स करते हुए भूनेंगे, लहसुन भी ऐड कर दें और अच्छे से भून लें। ये देखिए अच्छे से भून चुका है, अब हम इसको ठंडा होने के लिए एक साइड रख देंगे। अब हम वही पैन में टमाटर को अच्छे से कट कर लिया था, वो ऐड कर देंगे और इसे भी अच्छे से पकाएंगे, कुक करेंगे लो फ्लेम पे। थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करेंगे हाफ टी स्पून इसे भी अच्छे से मिक्स करते हुए पकाएंगे और देखिए टमाटर में सॉल्ट अच्छे से मिक्स हो चुका है, टमाटर भी सॉफ्ट होने लगे अब हम इसका छिलका निकाल लेंगे ताकि अचार अच्छे से सॉफ्ट सा बने। ये देखिए सारे छिलके ऐसे ही हम निकाल लेंगे। ये भी टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और थोड़ा सा रेड चिली पाउडर ऐड करेंगे। आप अपने हिसाब से ऐड करें। इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून और इमली ऐड कर देंगे, जो वॉश की हुई थी इमली। इसे भी अच्छे से भून लेंगे, चम्मच चलाते जाएंगे। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें करी लीव्स ऐड कर देंगे सिक्स टू टेन। इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये वॉश की हुई करी लीव्स हैं। टमाटर को ठंडा होने के लिए रख दें और मिक्सी ग्राइंडर में हम हम मसालों के साथ टमाटर को ग्राइंड कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने ज़ीरा, लहसुन, साबुत लाल मिर्च और टमाटर को ऐड कर दिया है। अब हम इसको फाइन सा ग्राइंड कर लेंगे। देखिए ये ग्राइंड हो चुका है। गैस की फ्लेम को ऑन कर लेंगे, ऑयल हीट कर लेंगे टू टेबल स्पून। ऑयल को अच्छे से गर्म होने दें और ज़ीरा ऐड करेंगे। ये देखिए ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें ज़ीरा ऐड करेंगे और इसे अच्छे से क्रैकल होने देंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो कर दें और, और करी लीव्स ऐड कर देंगे। इसे भी अच्छे से फ्राई होने देंगे। गैस की फ्लेम को लो कर दें और अब हम इसमें ग्राइंड किया हुआ टमाटर ऐड कर देंगे। ये देखिए टमाटर का पेस्ट अच्छे से ऐड हो चुका है। अब हम इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। गैस की फ्लेम को लो कर दें और इसे अच्छे से भूनेंगे, फ्राई करेंगे ताकि इसका एक्सेस वाटर कम्प्लीटली ड्राई हो जाए। ये देखिए इसका वाटर अच्छे से ड्राई हो चुका है, ऑयल सेपरेट होने लगा है। देखिए ये टमाटर का अचार बन चुका है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे।
लीजिए बनकर तैयार है झटपट बनने वाला ये टमाटर का अचार। ये इंस्टेंट अचार आप ज़रूर बनाएं, बहुत ही टेस्टी लगता है। आई होप आपको ये रेसिपी पसंद आए। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगती है, पसंद आती है तो लाइक कीजिए। यहाँ मैंने टमाटर के अचार को थोड़ी सी हरा धनिया के साथ गार्निश किया है। आप इसे राइस के साथ सर्व करें, बहुत बहुत ही टेस्टी लगता है ये अचार राइस के साथ और बनाने में भी बहुत ही आसान सा है ये अचार। आप ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि सारे वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।